तो देखिए फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों को ये प्रिंसिस कट ब्लाउज आप लोगों के साथ शेर करने वाली हूँ ये मैंने लॉंग ब्लाउज बनाया है अपने ड्रेस के लिए और इसका जो फुल ड्रेस का जो वीडियो है वो आप लोग नेक्स्ट वीडियो में देख सकते हैं तो हिलो फ्रेंड्स कैसे आप सब उम्मीद करते हैं सब ठीक ठाक होंगे तो ये प्रिंसिस कट ब्लाउज की जो कटिंग है वो हम मैं आप लोगों के साथ शेर करने वाली हूँ तो चलिये शुरू करते हैं तो देखैंघै इसको बनाने के लिए ये मैंने ने कॉटन लाइनिंग फैबरिक लिया है इस कडोकह मम नेदे है है इसमें हम लाइनिंग डालेंगे और ये हमारा में में फैब्रिक है इसमें जो है वो embroidery जो है वो बनी हुई है ठीक है यह हमारा main fabric है तो अब हम इसको साइड मेें रख देते से हैं और सबसे पहले हमारा cotton lining fabric है उसमें cut कर लेते हैं तो देखिए मैंने सबसे पहले बेक कट करना है यह ओपन से रखा है इसमें और यह देखिए मैं अपनी जो ले रही हूं वह 16 इंच मेरी लेंथ है बलाउस की 1 इंच मैं एक्षटा इसमें लिया है 17 इंच पर क्योंकि हम यह बलाउस है वह लॉंग में ले रहे हैं तो अभी देखिए यहाँ पर जो है तो देखिए इतना fabric हमने छोड़ देना है क्योंकि हम इसको open रखेंगे back से इसलिए मैं इसको यहाँ से half inch extra छोड़ रही हूँ अब हम यहाँ से लगाएंगे 7 inch पे हमारा जो shoulder होता है वो और यहाँ से भी हम लगा देंगे 7 inch पे आर्मोल के लिए ठीके तो यहाँ से यह सीधा कर देते हैं और यहाँ से भी मैं इसमें 7 inch पे ही लगाऊंगी तो सबसे पहले मैं इसमें back कट कर रही हूँ जो के हमारा open रहेगा पीछे से तो देखें मेरा chest जो है वो 36 का है तो 36 inches का मैं इसमें बना रहे हूँ तो यह 9 inch पे मैंने लगाया है 4 से divide करके तो यह 9 inch पे लगा कर यहाँ से यह आर्मोल का shape मैंने दे दिया है और 2 inch मैंने इसमें margin ले लिया है 2 inch का हमने इसमें margin लेना है और जितना हमने chest में लगाए है उतना ही हम इसमें waist round में भी लगाएंगे और ये कैसे हाँ क्यों हम लगा रहे हैं ये मैं आगे आप लोगों को बताऊंगी तो आप लोग बने रहे हैं वीडियो पे जितना हमने chest में लगाया है उतना ही मैंने waist round में भी लगाया है तो देखें ये अभी हम इसको इन दोनों को यहां से ये सीधा सीधा एक निशान लगा कर जोइन कर देंगे तो ये अब हमारा बैक है तो देखें मैं यहां पर 3 इंच पर एक निशान लगा रही हूँ नेक विट के लिए 1.5 इंच मैंने इसमें डाउन किया है हाफ इंच से दो सूद ज्यादा मैंने इसमें डाउन किया है तो चलिए ये बैक जो है वो कट कर लेते हैं फटाफट से अब इसी को रखके हम अपना फ्रेंट जो है वो कट करेंगे तो ये बैक हमारा कट हो गया देखिए अब इसी में से हम अपना front कट करेंगे तो front जो है वो मैं open side से नहीं ले रही हूँ तो इसको हम copy कर लेते हैं जो मैंने half inch extra छोड़ा है उसको बाहर निकल दिया है मैंने यह दिखें यहां से मैंने इंशान ले लिया है अब दिखें मैं यहां से नीचे से जो है यह one inch extra ले रही हूँ यहां से यह दिखें यह one inch मैंने extra इसकी length और बढ़ा दिया है यानि के 18 inch हो गया यह और यहां से भी one inch extra लेंगे तो यह इस तरह से one inch मैंने side से और नीचे से extra बढ़ा कर लिया है ठीक है अब यह side का जो है यहां से हमने armhole के पास सिदा सिदा मिला देना है तो यह मैंने मिला दिया अभी तो यह हमारा front है guys तो अभी मैं इसको cut कर लेती हूँ उसके बाद बताती हूँ आप लोगों को और आगे हमने क्या करना है तो यह front का armhole है देखिए हमारा तो हमने front का armhole का shape नहीं दिये थे तो मैंने दे दिया है अभी तो यह देखिए यह मैंने अभी cut कर दिया अब हम यहां से लगाएंगे देखिए एक 4 इंच पे मैं इसमें निशान लगा रही हूँ और यहां से देखिए सबसे पहले मैं अपने जब point होता है अपमारा shoulder से वो लगाया है मैंने 11 इंच पे और यहां से मैंने 4 इंच पे लिया है अपने dart का point तो यहां से भी 4 इंच पे ही ले रही हूँ और मैं यहां से इसको मिला दूँगे तीक है उपर से मैंने 11 इंच लिया और मैंने middle से जो है वो 4 इंच पे लिया यह 1.5 इंच का margin मैंने इसमें लिया है और इस निशान को हम यहां से एक free hand shape दे रही हूँ मैं आप चाहो तो इसको फ्रंच कर रपकी भी दे सकते हैं ठीक है तो यह मैंने इस तरह का यह shape दे दिया है और losing जो है वो मैंने 1.5 इंच की ही रखा है इसमें अपने dart में तो यह मैंने shape दे दिया भी और यहां से देखिए यह जो 1 इंच एक्टा हमने लिये थे यह यहां हम मिलाएंगे अब चाहो तो इसको यह back जो है यह यहां पर लगाकर इसका निशान लेकर भी इसमें shape दे सकते हैं ठीक है तो यह देखिए इस तरह से हमने इसको shape दे देना है तो हमारा जो margin है वो 2 इंच का है तो यहां पर 2 इंच का margin लगाएंगे उसके बाद हम इसमें यहां से फिर से shape दे देंगे ठीक है जैसे के मैंने आप लोगों को बताया आप यह back जो है यह इसको रखके भी इसमें shape दे सकते हैं ठीक है यह 2 इंच का margin है हमारा तो देखिए आप यह shape जो हमने दिये थे इसको हम यहां से cut कर देते हैं और यह देखिए मैं neck इसमें रख रहे ही हूँ 4 इंच का आप अपने according रखिएगा और यहां से मैंने 3.5 इंच का margination लिया है जो neck वीर थे वो तो guys shoulder मैंने इसलिए थोड़ सा ज्यादा रखा था क्योंकि मैं जो neck है वो छोटा रखने वाली हूँ इसलिए ठीक है तो अभी देखिए यह back मैंने ले लिया है यहां से मैंने लगा दिया 4 इंच पे यह dart मैं लगा रही हूँ तो guys मैं जो dart का जो length ले रही हूँ वो six inch ले रही हूँ कि हमारा जो blouse है वो long में है और यह half inch का मैंने निशान लगाया है दोनों तरफ और इसको हम यहां से इस तरह से dart अपना बना लेंगे इस तरह से निशान लगा कर तो अभी देखिए यहां पर हम अपना जो neck है back neck वो इसको हम copy कर लेंगे यहां पर हमने हाफ inch का जो fabric छोड़े हैं इसमें उसको हटा कर ही हमने इसमें निशान लेना है यह देखिए मैंने इसमें धाई inch से तीन inch का जो है वो neck रखा है back ने आप अपने according रखिएगा इतना धिहान रखिए आप लोग कि आप लोग अगर neck छोटा रख रहे हैं तो shoulder आपको ज्याद लगाए थे इसमें princess cut का वो cut कर लेते हैं यह देखिए यह जो हमारा dart का निशान है वो यहाँ पर हमें इसमें नोच लगा रही हूँ अब यह जो है extra हमारा यह भी हम cut करके हटा देते हैं तो यह देखिए यह point to point हमारा मिलना चाहिए ठीक है इस तरह से तो यह बराबर है हमारा तो अभी देखिए यह main fabric में मैंने रखते हुए as it is cut कर लिया है जैसा हमने lining cut किये थे ठीक है तो यह देखिए यह हमारा front है यह middle का पीस है हमारा front का और यह हमारा back है ठीक है तो back हमारा open है तो दोनों हमारा main fabric भी open ही है ठीक है गाइस तो अभी देखिए इसको हमने जोनना कैसे है यह बताऊंगी मैं भी तो गाइस अभी जो lining है हमारा lining के साथ जुड़ेगा और जो हमारा main fabric है वो main fabric के साथ ही जुड़ेगा ठीक है अलग-अलग ही जोनना है हमने जो जिसका है वो उसी की साथ हम इसको जोड़ेंगे तो चले एक पीस मैं आप लोगों को जोड़ कर दिखाऊंगी इसमें तो दिखें सबसे पहले हम अपना जो अस्तर है वो हम एक दूसरे के ता इस तरह से point to point मिलाएंगे उसके बाद जोड़ेंगे ठीक है यहां से तो यह मैंने अस्तर जोड़ लिया इस तरह से तो चले एक पीस मैं आप लोगों को यहां पर लगा कर दिखा दूंगी ठीक है यह main है हमारा तो main fabric main fabric पर ही जुड़ेगा तो हमने नीचे से शुरू करना है ठीक है और यह जो point है हमारा बिल्कुल खीशना नहीं है हमने बस रखते जाना है ठीक है ताके यह छोटा बढ़ना हो जाए हमारा यह इस तरह से आप लोगों को जोड़ देना है तो यह मैंने आप लोगोंको एक जोड़ दिखा दिया है तो यह हमारा main fabric जो है यह भी हमारा एक दूसरे के साथ जूड़ चुका है अब यह हमारा lining निंग भी लिया है तो आप दिखें यहां पर हम अपने कफ लगाएंगे यह मैंने कफ ले लिया है और इसको मैंने यहां से यह पॉइंट निकाल दिया सेंटर पॉइंट और इसी पॉइंट को हम यहां पर हमारा जो निशान है हमने जो कट किये थे उस निशान पर यहां पर मिलाएंगे ठीक है ये बराबर हमारा मिलना चाहिए उपर नीचे नहीं हो जाना ठीक है इस बात का दियान रखिए आप लो और इसको भी हम यहाँ पर लगा देंगे तो देखें यहाँ पर मैंने रखते वे इसको उल्टा रखते वे लगाया है ठीक है अब मैं इसको इस तरह से सिधा कर दूँगी तो ये देखिए ये हमारा जो lining है इसमें हमने लगा दिया है ठीक है दोनों pad मैंने लगा दिया है इसमें अब हम अपना जो अस्तर है उसको हम रखेंगे इसके उपर अपना neck जो है वो fold कर लेंगे ठीक है ये half inch पे मैंने इसको सिलते वे अपने neck को fold करूँगी तो ये देखिए ये neck को मैंने सिल दिया भी अब मैं यहां से चोटे-चोटे cut लगाओंगी और मैं इसको अंदर की तरफ fold कर दोँगे यहां से मैंने इसको fold कर देना है ठीक है हमारा जो नेक का जो हमारी दाप सिलाई होती है वो मैं इसमें लगा दूँगे भी ठीक है और इसको अभी हम चारो तरफ से इसमें बंद कर देंगे और यह जो नेक है हमारा वो मैं लगा दूँगी और इसको चारो तरफ से अभी बंद कर दूँगी ठीक है यहां से मैं दापसिला इसमें लगा दूँगी यहां से तो यह मैंने अभी बंद कर दिया है देखिए इसको यह फ्रंट हमारा डेडी हो चुका है ठीक है तो यह देखिए मैं यहां से पिन ल पूरे में इसको चारो वहर सेुलाइल लगा कर इसको देखिया armATE कर दिया है मैंने इसको यह moms बंद कर दिया है इसको अभी हमने इसमें क्या करना है दिखिये नीचे से पटी करेंगे और यह जो पटी मैंने से अच्छे से फोल्ड हो जाएगा ठीक है और यहां से दिखे यह अंदर की तरफ में इसको फोल्ड करते हुए इसमें बना दूँगे यह देखे इस तरह से हमने इसको सिल देना तो यह हमारा फ्रेंट का जो नीचे का जो है वो हमारा बंद हो चुका है तो अभी दिखे यहांपर मैं यह इसतरह से जालर वाली जो लेस है इसको मैं यहांपर लगाओंगी बस इसमें मैं रख दूंगी और सिल दूंगी इसमें और कुछ नहीं करना है क्योंकि इसमें धागे वगेरा कुछ नहीं निकलेंगे इसलिए मैंने इसको उपर से ही लगाया आप चाहो तो इसको अंदर से भी लगा कि इसमें इसको छिपा सकते हैं ठीक है बस मैंने इसको इस तरह से रख दिया है और इसमें सिल दिया ठीक है तो यह अभी हमारा जो फ्रेंट है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है फुल टू फुल ठीक है यह दिखिए यहां से मैंने यह लगा दिया भी तो अभी हम बैक पीस रेडी करेंगे गाइस तो चलिए यह फ्रेंट को आभी साइड में रख देते हैं ठीक है तो देखिए यह बैक मैंने ले लिया अभी अब ये जो बैक है हमारा ये दोनों हमारे लाइनिंग है ये हमारा मेन फैबरिक है अब एक piece मैं आप लोगों को बताती हूँ इसमें हमने क्या करना है देखिए एक piece मैंने लिया अभी यहां से हमने neck का जो हमने margin है वो हमने सबसे पहले लगाना है इसमें half inch का margin में लगाया और एक पट्टी मैंने लिया है यह 3 inch की है साड़े 3 inch की और इसको मैंने double fold किया इस तरह से यह हम button पट्टी के लिए बना रहे हैं अब दिखे इसको यहां पर रखते वे इसको हम यह देखे सिलाई का हमने छोड़ देना है उपर neck का half inch और यहां से हम इसको पहले लगा देंगे और यह जो extra है इसको cut कर देंगे अब यह हमारी लग चुकिए अब हम इसके उपर हमारा lining जो रखेंगे अब हम इसको neck के साथ fold करेंगे ठीक है यह हमारा neck है अब यह पट्टी हम इसको यहां से सिल देंगे तो यह अंदर से हमारी जो पट्टी है वो बहारा जाएगी अब हम यहां से cut लगा देंगे चोटे-चोटे से यह मैंने cut लगा दिया भी अब हम इसको यहां से यह देखिए इस तरह से इसको fold कर देंगे अंदर की तरफ हमारे lining को अब यह जो पटी है हमारी यह बाहर निकल चुकिए यह button पटी हमारी ठीक है अब हम इसमें अब इसी तरह से देखिए यह वाला जो पीस है यह वाला भी हम बिल्कुल रेडिक लेंगे बस इसमें हमने पटी नहीं लगाना है ठीक है तो यह देखिए इस तरह से लगा कर मैंने इसको सिल दिया भी एक में हमने पट्टी लगाना है, इक में हमने पट्टी नहीं लगाना है तो यह देखिए, यह इस तरह से हमारी एक दूसरे पर हो जाएगी अब हम इसका शूल्डर जोईन करेंगे, यह फरंट पैनल ले लिया है भी यह इस तरह से जहसे हम lining वाली blouse की सिलाई करते हैं बिल्कुल वईसे ही है यह ठीक है तो यहाँ पर सिलाई को सिलाई में मिलेंगे जो हमारा main fabric है वही हमने मिलाना है दोनों में और जो हमारा lining है वो हमने इसको इस तरह से fold करना है तो चलिए शूल्डर भी जोइन कर दिया है दिखिए अब मैं इसको यहां से सीधा कर देती हूँ यह देखिए इस तरह से यह भी मैंने सीधा कर दिया है अब इसको सीधा करने के बाद जो भी हमने इसको चारो और से सिलके इसमें बंद कर देना है तो यह देखिए कुछ इस तरह से यह finishing के साथ हमारा blouse जो है वो हो गया है तो अब धी देखिए यहां से हमारा open है कितना finishing से हमारा shoulder जूर चुका है अब यह जो बाकी का हमारा open है यहां से जितना भी यह सब हम इसमें बंद कर देंगे ठीक है ओके गाईज दिखे ये चारो तरफ सिलाई लगा कर हम इसमें बंद कर देंगे इसमें भी हम बिल्कुल ऐसे ही करेंगे चारो तरफ से सिलाई लगा कर इसमें बंद कर देंगे उसके बाद जो है ये डार्ट्स मैंने ये निशान लिये थे जो आप लोगों के सामने, तो ये डाटस जो है हम यहां से सिल देंगे, ठीक है, ये दिखिये, यहां से, तो अच्छा लिए, ये भी रेडी कर देती हूं, तो डार्ट भी मैंने लगा दिया है, अभी, तो अभी नीचे जो है, उसको हम बंद करेंगे, ये डार्ट हमने लगा दि दिया ठीक है और यहां से मैं इसको सिर्वाद हूँ लौकि से हम छोटी सी एक पलेट इसमें डालेंगे क्योंकि हमने जो डाट लगा हैं उसकी वजे से यह थोड़ी सी फायल जाएगा इसलिए मैं इसको इसे टरह से एक छोटी सिस पलेट लगा रही हूं डाट की देना तो यह हो गया भी हमारा इसी तरह से हम जो दूसरा वला है उस पर भी सिल लेंगे अगि यहां पर तो इसी पट्टी को यह दिखिए यहां से मैं एक्स görün कालूंगी यह नीचे करूंगी और यहां से मैं इसको बंद कर दूँगी, ठीक है? बिलकुल इसी तरह से. तो देखिए यह नीचे से भी मैंने बंद कर दिया भी, यह हमारा रेड़ी हो चुका है, अब हम इसको मैं इसमें हूक लगा दूँगी ठीक है? यह देखिए, यहां से हमारे हूक लगेंगे, यह उपन स जाता है ठीक है तो देखिए इस तरह से में सीधा-सीधा टू-इच का निशान लगा कर इसमें साइड जो है बंकर ढूंगी। अगर आप लोग इसमें सलीben लगान नहीं लगाना चाहते हैं तो आप इसको बंद कर सकते हैं बठ मैं इसमें सलीव लगाूंगे और यहां से देखिए यहां पर मैंने बंद कर देना है इस तरह से ठीक है जिसे कि मैंने आप लोगों को बताया है बैक में जो है वो मैंने उपन रखा है तो यह जारा comfortable रहता है गाईस आप चाहो तो इसमें sleeve लगा सकते हैं मैं आप लोगों को sleeve cut करना नहीं बताया है मैंने और मैंने sleeve cut कर लिया है यह मेरा में जो मेरा dress है उसी के साथ मेरा यह वाला fabric है silk satin fabric उसी के मैंने sleeve लगाया है तो जरूर इसकी वीडियो next video जरूर देखिएगा गाईस इसका जो पूरा जो dress है वो मैं उसी में share करूंगी ठीक है तो देखे sleeve हमारी लग चुकी है तो गाईस कुछ भी आप लोगों को समझ में नहीं आया है तो प्लीज आप comment कीजिए मैं जरूर आप लोगों के साथ answer करूंगी क्या समझ में नहीं आया है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए मेरी वीडियोस को और follow कीजिए मुझे instagram पर फेस्बुक पर भी और सभी की link जो है वो मैंने description box में दे दिया है new ID है मेरी instagram की और आप भी मेरी मुझे कुछ picture भेजना चाते हैं तो मुझे instagram पर जरूर भेज सकते हैं मैं जरूर कोशिश करूंगी उसको बनाने की तो बीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए तो मिलती हूं मैं next वीडियो में तब तक के लिए अपना धेर सारा खि याल रखिए और दुआ में मुझे याद रखिए और फोलो कीजिए मुझे facebook पर भी और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बाई लाफीज